Welcome to Prime Lesson. आज के जो टॉपिक है generalbiology से रिलेटेड टॉपिक है और इसमें जो डिस्कस किया जाएगा इस टॉपिक में ऑल कॉम्पिटिशन कंपटीशन एग्जामिनेशन से रिलेटेड, चाहे वो एसएससी हो, चाहे वो रेलवे हो, चाहे यूपीएससी के थ्रू हो, जो भी आपके वन डे एग्जामिनेशन होती हैं उस वन डे एग्जामिनेशन से रिलेटेड ये टॉपिक को तैयार किया जा रहा है और इसको वन बाय वन आप टच करेंगे। बात आती है generalbiology. इस टॉपिक में हमको डिस्कस क्या करना है, सबसे पहले तो बता दूं इस टॉपिक में जो हमको डिस्कस करना है, what is biology, what is biology, ठीक। दूसरी टॉपिक में हमको जो डिस्कस करना है branch of biology, B R A N C H, branch of biology, ठीक। उसके बाद डिस्कस करनी है importance of, importance of biology, ठीक। आइए स्टार्ट करते हैं। बायोलॉजी होता है क्या है? बायोलॉजी जो ये बायोलॉजी जो टर्म्स हैं, जो नाम है, यह बायोलॉजी टर्म्स सबसे पहले किसने दिया? कोई साइंटिस्ट ने दिया होगा। उस साइंटिस्ट का नाम है लैमार्क एंड ट्रेविरेनस। ट्रेविरेनस ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। बायोलॉजी शब्द किसने दिया? टर्म का मतलब होता है शब्द। ये किसने दिया? लैमार्क और ट्रेविरेनस ने दिया था। दूसरी बात यह है, बायोलॉजी कैसा वर्ड है, ये भी कंपटीशन में पूछा गया है। बायोलॉजी जो वर्ड है ये कैसा वर्ड है? ग्रीक, ग्रीक शब्द है, ग्रीक वर्ड है, ठीक। ये जो बायोलॉजी होती हैं दो शब्दों से मिलकर बना है, दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना हुआ है। एक आपका होता है बायो और एक आपका होता है लॉजी। बायो का मतलब होता है लाइफ और लॉजी जो बना है L O G O U S से बना है और इसका मतलब होता है स्टडी। इसका मतलब यह हुआ स्टडी ऑफ लाइफ। अगर इस बायोलॉजी का डिफिनीशन अगर दूं, विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवधारियों के बारे में अध्ययन करते हैं। लाइफ का मतलब जीवन, जिसमें जीवन होता है, जिसमें लाइफ होती है, उसके बारे में हम अध्ययन जो करते हैं उनको कहा जाता है बायोलॉजी। क्योंकि इस दुनिया में दो चीज़ें होती हैं, एक लिविंग होती है और एक नॉन लिविंग होती है। एक सजीव होता है और एक निर्जीव होता है। तो लाइफ किसमें होता है? सजीवों में होती है, निर्जीवों में लाइफ नहीं होता है। तो बायोलॉजी के अंतर्गत हम जो डिस्कस करते हैं स्टडी ऑफ लाइफ, विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवधारियों के बारे में अध्ययन करते हैं उनको कहा जाता है बायोलॉजी। इसका एग्जैक्ट जो डिफिनीशन होगा, the branch of science, the branch of science which deals with study of study of living organism, living organism, living organisms को हिंदी में कहा जाता है जीवधारी, और जीवधारी उसको कहते हैं जिसमें जीवन होता है। तो हमने बताया कि बायोलॉजी कैसा वर्ड है, तो ग्रीक वर्ड है। बायोलॉजी दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना हुआ है, पहला बायो, दूसरा लॉजी। बायो का मतलब होता है लाइफ, लॉजी का मतलब हो, लॉजी जो बना हुआ है वो लोगस से बना है और इसका मतलब क्या होता है? स्टडी, यानी study of life that is called biology. ठीक, अब बात आती है आगे चल करके जो ये बायोलॉजी है इसको दो ब्रांच में बांटा गया। एक ब्रांच का नाम होता है बॉटनी और एक ब्रांच का नाम होता है जूलॉजी। बॉटनी और जूलॉजी। बॉटनी में किसका स्टडी होगा? प्लांट्स के बारे में, पौधे के बारे में। विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत पेड़ पौधे के बारे में अध्ययन करते हैं उसको क्या कहते हैं? बॉटनी, वनस्पति विज्ञान। वनस्पति का मतलब पेड़ पौधा होता है, तो बॉटनी के अंतर्गत किसका स्टडी करते हैं? प्लांट्स का। और जूलॉजी के अंतर्गत किसका स्टडी करते हैं? एनिमल्स का। Study of plants, study of animals. ठीक, लेकिन अब यहां से क्वेश्चंस आएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कभी-कभी पूछी जाती है, जानते हैं क्या? यहां पर ट्रिक कर दे रहा हूं। पहले जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछी जाती है इससे रिलेटेड फादर ऑफ बॉटनी हर एग्जाम में पूछी जाती है। फादर ऑफ बॉटनी, दूसरी फादर ऑफ जियोलॉजी, ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो फादर ऑफ बॉटनी कौन है, फादर ऑफ जियोलॉजी कौन है, और एक और क्वेश्चन है father of biology, father of biology. तीनों क्वेश्चन में से कोई एक क्वेश्चन एग्जाम में जरूर ही आ जाती है। मैं यहाँ पे इंडिकेट कर रहा हूं फादर ऑफ बॉटनी को, इसको कहा जाता है थियोफ्रेस्टस। फादर ऑफ जूलॉजी को कहा जाता है अरिस्टोटल, और फादर ऑफ बायोलॉजी को कहा जाता है भी अरिस्टोटल। तो देखिए यहां पर कितना क्वेश्चन आज बता दिया गया। generalbiology इस चैनल के माध्यम से बायोलॉजी से रिलेटेड जो भी एग्जामिनेशन में आते हैं, चाहे वो बायोलॉजी से रिलेटेड हो, चाहे वो इन्वायरमेंटल साइंस से रिलेटेड हो, और चाहे एग्रीकल्चर से रिलेटेड हो, वो सारे क्वेश्चंस इस चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। और जो भी प्रॉब्लम होगा हर एक पॉइंट पर डिस्कस होगा। चलिए देखते हैं, मैंने शुरुआत पहले किया था बायोलॉजी क्या है, बायोलॉजी वर्ड किसने दिया था, बायोलॉजी वर्ड कैसा है, Biology जो वर्ड है कितने ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है? एक, दो, तीन, चार, दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है। उसके बाद इसकी ब्रांच हमने बताया, बॉटनी और जूलॉजी बताया। बॉटनी में किसकी स्टडी होती है? स्टडी ऑफ प्लांट्स के बारे में स्टडी होती है, पेड़ पौधे के बारे में स्टडी होती है। और जूलॉजी में किसकी स्टडी होती है? जंतुओं के बारे में स्टडी होती है। और यहाँ पर एक क्वेश्चन है, father of botany, father of zoology, father of biology. तो फादर ऑफ बॉटनी थियोफ्रेस्टस। नाम जो होगा इंग्लिश और हिंदी नेम दोनों एक ही होता है, तो कुछ इतना तो इंग्लिश जानना ही पड़ेगा, क्योंकि ये एडवांस ज़माने के साथ हमको और आपको दोनों आदमी को चलना पड़ेगा। तो father of botany Theophrastus, father of zoology Aristotle. English में अरिस्टोटल लिखा रहता है, लेकिन उसको हिंदी में लिखा जाता है अरस्तु, उसी को अरस्तु कहा जाता है, इंग्लिश में अरिस्टोटल कहा जाता है। तो father of zoology, father of botany और फादर ऑफ बायोलॉजी। क्लियर? दूसरी बात, एक, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, अभी यूपीएससी के थ्रू हमने एग्जाम में देखा था, पूछा था कि जो फादर ऑफ जो बॉटनी है वह थियोफ्रेस्टस है। इन्होंने अपना रिसर्च किया होगा। कोई भी जो साइंटिस्ट होते हैं अपना रिसर्च करते हैं, चाहे वो अरिस्टोटल हो या चाहे वो थियोफ्रेस्टस हो। थियोफ्रेस्टस ने एक बुक लिखा था, थियोफ्रेस्टस ने एक बुक लिखा था और उस बुक का नाम है हिस्टोरिया प्लेंटेरम। ठीक है, तो रिसर्च होती रहती है और आगे इसके बारे में और डिस्क्राइब किया जाएगा। That's all. चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक में है, generalbiology में ही आती है, क्योंकि थोड़ा एक चीज़ आपको बता दूं, इस दुनिया में दो चीज़ें होती है, एक लिविंग होता है, बताया था शुरू में ही आपको, और एक जो कंडीशन होता है नॉन लिविंग होता है। ठीक है, इसको हिंदी में कहते हैं सजीव और इसको हिंदी में कहते हैं निर्जीव। ये सब लोग जानते हैं कि लिविंग क्या होती, नॉन लिविंग क्या होती है, बस जानते हैं। लेकिन आज पूरे टॉपिक में डिस्कस हो जाएगा कि लिविंग है तो क्यों है और नॉन लिविंग है तो क्यों है। जानना बहुत ज़रूरी है ये। तो बायोलॉजी में केवल लिविंग के बारे में ही स्टडी होता है, नॉन लिविंग के बारे में स्टडी नहीं होता है। ठीक, तो मेरा टॉपिक ये है, अगर वो लिविंग है तो अवश्य उसका कुछ कैरेक्टर होना चाहिए, नॉन लिविंग है तो उसका भी कुछ कैरेक्टर होगा, उसका भी कुछ लक्षण होगा। तो नेक्स्ट टॉपिक में हमको डिस्कस जो करना है, general character of living organism, सजीवों के सामान्य लक्षण। General character of, general character of General character of, general character of living organism, living organism, सजीवों के, सजीवों के सामान्य लक्षण, general character of living organisms. क्या इसका कैरेक्टर्स होती हैं? Following character, following character, following character का मतलब होता है इसके निम्न लक्षण होते हैं। अगर कोई आपसे पूछ दे कि वो लिविंग है तो क्यों लिविंग है, उसके क्या-क्या लक्षण होते हैं, उस पर आज टॉपिक पर डिस्कस होगा। और जब ये टॉपिक पर डिस्कस होगा, अगर आपको मालूम हो जाएगा कि लिविंग क्या है, ये बायोलॉजी का जड़ है, अगर ये मालूम हो जाएगा तो आपको पढ़ने में इंटरेस्ट पैदा होगा। ठीक है, आइए चलते हैं। सजीवों के निम्न लक्षण होते हैं। पहला, पहला cellular structure, cellular structure, cellular structure. दूसरा न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन। तीसरा लोकोमोशन। चौथा रिप्रोडक्शन। पांचवा एक्सक्रीशन। छठवां respiration, metabolism. Eight number growth, ninth number adaptation. ये कुछ जनरल कैरेक्टर्स हैं किसके? सजीवों के। अगर वह लिविंग बींग्स होंगे, जीवधारी होगा, तो सेलुलर स्ट्रक्चर उसकी बॉडी के अंदर होगा। घबराइएगा मत, सारे पॉइंट पर मैं डिस्कस करने वाला हूं। न्यूट्रिशन को हिंदी में कहा जाता है पोषण।
लोकोमोशन को कहा जाता है प्रचलन। रिप्रोडक्शन को हिंदी में कहा जाता है जनन। एक्सक्रीशन को हिंदी में कहा जाता है उत्सर्जन। रिस्पायरेशन को कहा जाता है श्वसन। मेटाबॉलिज्म को कहा जाता है उपापचय। ग्रोथ को हिंदी में कहा जाता है वृद्धि। एडाप्टेशन को अनुकूलता। और सेलुलर स्ट्रक्चर हिंदी देखा है ना, कोशिका संरचना या कोशा संरचना, ठीक है। तो ये इतनी जो टॉपिक हमारी है general character of living organisms पर, और मैं फिर इंडिकेट कर रहा हूं ये नाइन नंबर हैं, पूरे इसको डिस्कस करना है। आइए number one, number one discuss होगी पहला पॉइंट पर। पहली जो पॉइंट होगा सेलुलर स्ट्रक्चर पर। Cellular S T R U C T U R E, कोशा संरचना। मैं फिर इंडिकेट कर रहा हूं, इंग्लिश से घबराइएगा मत, ये साइंस है बाबू, और साइंस में हिंदी और इंग्लिश जो नेम होता है दोनों इक्वल होता है। टीचर जैसा बच्चों को पढ़ाएगा वैसा ही बच्चे सीखते हैं। कुछ लोग की आदत है कि होती है कि शुद्ध हिंदी में लिखते हैं, तो उस वक्त तो आपको समझने में तो अच्छा लगता है, लेकिन एग्जामिनेशन का जो पेपर का जो बाबू पैटर्न है वो प्योर हिंदी चीज़ नहीं देती है, उसमें इंग्लिश वर्जन का समावेश होता है, वर्ड। कंपटीशन बढ़ चुकी है बहुत आगे, तो आप उस नई चीज़ों को जानिए। सेलुलर स्ट्रक्चर का मतलब होता है कोशा संरचना, हिंदी में उसको कहा जाता है, मैंने लिखा हूं कोशा संरचना। कंसेप्ट यह है कि इस दुनिया में अगर लिविंग ऑर्गेनिजम्स होगी, अगर कोई लिविंग ऑर्गेनिजम्स होगा, अगर कोई जीवधारी होगा, तो उसका बॉडी, उसका बॉडी यानी शरीर किसका बना होता है? कोशिका का। कोशिका का मतलब सेल्स। इस दुनिया में जितने बॉडी हैं, जितने जीवधारी हैं, उसका शरीर किसका बना होता है? सेल्स का बना होता है। अब यहीं पर क्रॉस क्वेश्चंस आती हैं, what is cell, What is cell? कोशिका क्या है? Cell is a structural and functional unit of life. कोशिका हमारे जीवन की संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई होती है। Cell is a structural and functional unit of life. कोशिका हमारे जीवन की संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई होती है। इकाई का इंग्लिश क्या होता है? यूनिट। और आपको बता दें, यूनिट वो होता है जिससे जिस चीज़ का निर्माण होता है। हमारी बॉडी का निर्माण किससे हुआ है? सेल से हुआ है। इसलिए हमारी बॉडी की यूनिट क्या होती है? वह सेल होती है। तो यूनिट वो होती है जिससे जिस चीज़ का निर्माण होता है। तो सेल जो होती है, cell is a structural and functional unit of life. कोशिका हमारे जीवन की संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई होती है। दूसरी बात, कोशिका की खोज किसने किया था? खोज रॉबर्ट हुक ने। रॉबर्ट हुक ने। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रॉबर्ट हुक ने किया था। कब किया था? ये क्वेश्चन पूछा गया था, कब किया था? 1665 में किया था। ये दोनों क्वेश्चन है। कोशिका की खोज कब की गई थी? उसमें सन रहता है, आपको याद होना चाहिए, 1665 में किया गया था। किसने किया था? तो रॉबर्ट हुक ने किया था। दूसरी क्वेश्चन, जब रॉबर्ट हुक ने सेल का डिस्कवरी किया, कोई भी आदमी जब जिस चीज पर डिस्कवरी करता है तो उसका मैटर तैयार होता है, उसका एनालिसिस करता है कि उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, उसका केमिकल कंपोजिशन कैसा होता है, उसका शेप कैसा होता है, उसका साइज कैसा होता है, उसकी आकार कैसा होता है, सब चीज़ उसके बारे में स्टडी करता है। और स्टडी करने के बाद एक बुक, बुक में पब्लिश करता है वो। तो कहने का मेरा कॉन्सेप्ट बाबू ये है कि रॉबर्ट हुक ने तो सेल पर स्टडी किया, तो जब सेल पर स्टडी किया तो उन्होंने सेल का स्ट्रक्चर की भी देखा होगा माइक्रोस्कोप से।
उस सेल किसकी बनी होती है उसको भी देखा होगा, केमिकल कंपोजिशन। सेल कैस, किस आकार की होती है उसको भी देखा होगा। ये सारी चीजें उन्होंने अपनी बुक में पब्लिश किया होगा, अर्थात रॉबर्ट हुक के द्वारा पुस्तक लिखी गई थी और यही पुस्तक का नाम सारी कंपटीशन में पूछी जाती है कि रॉबर्ट हुक के द्वारा लिखी गई पुस्तक है माइक्रोग्राफिया। उस पुस्तक का नाम है माइक्रोग्राफिया। मैं पहले ही कहा हूं कि ये सारी चीजें जब समझ में आ जाएगा तो मजा आएगा पढ़ने में। क्या चीजें बता दिया, सेलुलर स्ट्रक्चर पर मैंने डिस्कस कर रहा था एक पॉइंट को लेकर के कि सेलुलर स्ट्रक्चर क्या है, तो बता दिया कि इस दुनिया में कोई भी लिविंग बींग्स होगा उसकी बॉडी का स्ट्रक्चर सेल्स की बनी होंगी। फिर आ गई बात कि सेल्स क्या होती है, मैंने उसको डिफाइन किया। फिर बात आ गई किसने खोजा था, तो रॉबर्ट हुक ने खोजा था। ये सब क्वेश्चन से कब खोजा था, तो सिक्सटी सिक्सटी फाइव में खोजा था। जब उन्होंने खोजा होगा तो जाहिर सी बात है उन्होंने एक अपने पब्लिश किया होगा उस बुक का, और उस बुक का नाम होता है माइक्रोग्राफिया। ठीक है, सेकंड जो टॉपिक है आपके न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन पर पॉइंट होगा। न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन इसको हिंदी में कहा जाता है पोषण। न्यूट्रिशन को हिंदी में कहा जाता है पोषण। सब लोग समझिए कि न्यूट्रिशन होता है क्या है। Taking the food inside the body, ध्यान से, taking the food, taking the food inside the body is known as, is known as nutrition. यानी जो भी आप फूड लेते हैं अपने शरीर के अंदर उसको आप क्या कहते हैं, पोषण कहते हैं। आप जो खाना खाते हैं उसको आप कहते हैं पोषण। Taking the food inside the body, हम लोग फूड जो होते हैं अपने बॉडी के अंदर लेते हैं उसको कहा जाता है न्यूट्रिशन। क्यों फूड लेते हैं मालूम है? फूड लेना का तात्पर्य क्या है, क्यों लेते हैं मालूम है? एनर्जी के लिए। क्यों लिए? ऊर्जा के लिए।
नो फूड नो एनर्जी, अगर फूड नहीं लेंगे तो एनर्जी नहीं होगा, और नो एनर्जी नो वर्क, साफ हिसाब है। No food no energy, no energy no work. हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारी क्रियाएं होती रहती है, प्लांट की बॉडी के अंदर बहुत सारी क्रियाएं होती रहती हैं, और उन क्रियाओं को कंप्लीट कराने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है। मैं यहाँ पर स्पीच कर दे रहा हूँ, हम बोल रहे हैं यहाँ पे, ये फिंगर मूव कर रही है due to presence of energy. अगर हमारी बॉडी में एनर्जी नहीं रहता तो हम यहाँ पे स्पीच नहीं दे पाते। तो स्पीच यानी बोलना, ये भी एक क्रिया है। प्लांट की बॉडी के अंदर बहुत सारी क्रियाएं होती है, जैविक क्रियाएं होती है। एनिमल की बॉडी के अंदर बहुत सारी जैविक क्रियाएं होती है। तो जो भी जैविक क्रियाएं होती है वो किसके प्रेजेंस में होती है? वो एनर्जी के प्रेजेंस में होती है। अब जो न्यूट्रिशन होता है इसको दो ग्रुप में बांटा गया है। ये जो न्यूट्रिशन होता है इसको दो ग्रुप में बांटा गया है। ये दो टाइप्स के न्यूट्रिशन होते हैं। एक जो न्यूट्रिशन होता है उसको कहा जाता है autotrophic, autotrophic, autotrophic nutrition, autotrophic nutrition. और सेकेंड टॉपिक जो होता है उसको कहा जाता है heterotrophic, heterotrophic nutrition, heterotrophic nutrition. इसको इंग्लिश में कहा जाता है स्वपोषी और इसको इंग्लिश में कहा जाता है परपोषी। इसको हिंदी में कहते हैं स्वपोषी और इसको हिंदी में क्या कहते हैं? परपोषी। आइए डिस्कस करते हैं कि स्वपोषी क्या होता है। ऑटोट्रॉफिक, ऑटोट्रॉफिक स्वपोषी किसे कहते हैं? जो अपना खाना स्वयं बनाते हैं। इस दुनिया में कुछ ऐसे जीव होते हैं जो अपना खाना स्वयं बनाते हैं, उनको कहा जाता है autotrophic. Those living organisms which are synthesized on itself food, that is called autotrophic. मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों बता रहा हूं। जो जीव अपना खाना, जो जीव अपना फूड स्वयं बनाते हैं, स्वयं बनाते हैं, उसे क्या कहते हैं? ऑटोट्रॉफिक। ऑटो का मतलब क्या होता है? सेल्फ। ट्रॉफिक का मतलब क्या होता है? फूड।
खुद बनाते हैं। इस दुनिया में कुछ ऐसे जीव होते हैं जो अपना खाना स्वयं बनाते हैं। क्यों? क्योंकि उन में एक प्रोसेस होती है और उन प्रोसेस का नाम होता है फोटोसिंथेसिस। अगर कोई पूछ दे कि ऑटोट्रॉफिक का एग्जाम्पल कौन होगा, सभी हरे पौधे, सभी हरे पौधे, all green plants, all green plants. इस दुनिया में जितने ग्रीन प्लांट्स होते हैं सभी ग्रीन प्लांट के अंदर ऑटोट्रॉफिक होती है। सभी पौधे जो होते हैं अपना खाना स्वयं बना लेते हैं, क्योंकि इन ग्रीन प्लांट्स के अंदर एक प्रोसेस होती है और उस प्रोसेस का नाम होता है फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कही जाती है। फोटोसिंथेसिस के थ्रू वह अपना खाना स्वयं बनाते हैं। ठीक है। दूसरी बात, दूसरी बात जो होती है हेट्रोट्रॉफिक, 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 हेट्रो मतलब अलग होता है और ट्रॉफिक मतलब फूड होता है। हेट्रो का मतलब होता है other, O T H E R, other मतलब कोई दूसरा, और ट्रॉफिक का मतलब होता है फूड। यानी इस दुनिया में कुछ ऐसे जीव होते हैं जो दूसरे जीवों के ऊपर भोजन के लिए आश्रित रहते हैं। Those living organisms which can totally depends upon other living organism for food, that is called heterotrophic. इस दुनिया में कुछ ऐसे जीव होते हैं जो अपना खाना, जो फूड के लिए दूसरे जीवों के ऊपर डिपेंड्स होते हैं, उनको कहा जाता है हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। इसका बेस्ट जो एग्जाम्पल होता है, इसका एग्जाम्पल कौन होता है? All animals, all animals and non green plant, non green plant. ध्यान से, अभी आप कहेंगे कि जितने ग्रीन प्लांट्स होते हैं ऑटोट्रॉफिक होते हैं, तो ग्रीन प्लांट ऑटोट्रॉफिक होते हैं। यहां पर लिखा हूं नॉन ग्रीन प्लांट, और नॉन ग्रीन प्लांट का मतलब क्या होता है मालूम है? फंजाई। इसको हिंदी में कहा जाता है कवक। एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, सूक्ष्म जीव है जो सड़े गले स्थानों पर उगता है। और जितने एनिमल्स होते हैं वो सभी एनिमल्स के अंदर जो होता है हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता है। लेकिन ऐसा कौन सा एनिमल्स है जिसमें ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता है? यह कई बार कंपटीशन एग्जामिनेशन में पूछा है। ऐसा कौन सा जंतु है जो अपना खाना स्वयं बनाता है?
सबको दिमाग में होगा कि जीव है, जंतु है तो खाना नहीं बनाता है, लेकिन उसका एक्सेप्शन है, उसका कोई अपवाद है। इस दुनिया में ऐसे कौन से एनिमल्स हैं जो अपना फूड सेल्फ बनाते हैं? उसका एग्जाम्पल है यूग्लीना। यूग्लीना एक एनिमल्स है, लेकिन ये स्वपोषी है, ऑटोट्रॉफिक है, ऑटोट्रॉफिक है। इसको छोड़ करके, यूग्लीना को छोड़ करके बाकी सभी एनिमल्स में हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता है। और दुनिया में कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो हरे नहीं होते हैं, फॉर एग्जाम्पल कवक। तो जब हरे नहीं होते, ग्रीन नहीं होते, तो इसीलिए इसको कह दिया गया नॉन ग्रीन। तो नॉन ग्रीन क्यों होते हैं? क्योंकि यहाँ पर क्लोरोफिल नहीं होता है, no chlorophyll, no chlorophyll, chlorophyll नहीं होता है। और ये प्लांट ग्रीन होते हैं, इसका मतलब यहाँ पर क्या प्रेजेंट होता है? क्लोरोफिल पाया जाता है। ठीक, अब सुनिए, जो ये हेटरोट्रॉफिक जो न्यूट्रिशन होता है इसको तीन ग्रुप में बांटा गया है। जो हेटरोट्रॉफिक जो न्यूट्रिशन होता है उसको तीन ग्रुप में बांटा गया है। एक होता है पैरासिटिक, एक होता है सेप्रोफिटिक और एक होता है सिम्बायोसिस। सिम्बायोसिस। पैरासिटिक को हिंदी में कहते हैं परजीवी, सेप्रोफिटिक को हिंदी में कहते हैं मृतपजीवी और सिम्बायोसिस को हिंदी में कहते हैं सहजीवी। सहजीवी, ठीक है। तो पैरासिटिक, सेप्रोफिटिक, सिम्बायोसिस अभी क्लियर करेंगे। पैरासिटिक का मतलब क्या होगा? जो दूसरे के ऊपर डिपेंड्स होता है, जैसे for example A plus B. ध्यान से, पैरासिटिक का मतलब हमने कहा कि वो जो दूसरे के ऊपर डिपेंड्स है, अर्थात दो कंपोनेंट है ए प्लस बी। यदि यह ए बी के ऊपर डिपेंड होगा तो यह ए क्या होगा? पैरासाइट होगा, क्योंकि ए किसके ऊपर डिपेंड है? बी के ऊपर डिपेंड है। अगर ए बी के ऊपर डिपेंड है पैरासाइट होगा, लेकिन पैरासाइट कब होगा? जब ए बी के ऊपर डिपेंड होगा, लेकिन यह बी लिविंग होना चाहिए। अगर ये जिंदा है तो पैरासाइट होगा, अगर ये लिविंग नहीं होता है, अगर ये नॉन लिविंग रहता है तो सेप्रोफाइट हो जाता। तो पैरासाइट कब होगा? जब कोई जीव दूसरे जीवों के ऊपर डिपेंड होता है, दूसरे लिविंग के ऊपर डिपेंड होता है, तो आप पैरासाइट कहते हैं। आज सेप्रोफाइट का मतलब क्या होता है? अगर ए प्लस बी है, ए बी के ऊपर डिपेंड होगा, लेकिन अगर यह बी नॉन लिविंग है, अगर यह बी नॉन लिविंग है, निर्जीव है, अगर कोई जीव दूसरे के ऊपर डिपेंड होगा लेकिन वह निर्जीव है, नॉन लिविंग है, तो उसको क्या कहेंगे? सेप्रोफिटिक। और पैरासाइट कब कहेंगे? जो जीव दूसरे के ऊपर डिपेंड्स हैं लेकिन लिविंग के ऊपर डिपेंड्स हैं। आ सेप्रोफिटिक कब कहेंगे? जब जीव दूसरे के ऊपर डिपेंड है लेकिन वो नॉन लिविंग के ऊपर डिपेंड है, तो क्या होगा? वो सेप्रोफिटिक। और एक होता है सिम्बायोसिस होता है। सिम्बायोसिस को हिंदी में कहते हैं सहजीवी। सहजीवी का मतलब साथ साथ रहेंगे। जैसे दो कंपोनेंट होगा, ए प्लस बी, तो ए बी के ऊपर डिपेंड्स है और बी ए के ऊपर डिपेंड्स है। ए बी के ऊपर डिपेंड्स है और बी ए के ऊपर डिपेंड्स है, यानी यह ए बी को हेल्प कर रहा है और बी ए को हेल्प कर रहा है, यानी दो कंपोनेंट्स होते हैं, ए बी के ऊपर डिपेंड है और बी ए के ऊपर डिपेंड है। सभी कंपटीशन एग्जामिनेशन में पूछा गया है सहजीवी का उदाहरण क्या है। सहजीवी का उदाहरण क्या है? Lichen, L I C H E N, इसका हिंदी में कहते हैं लाइकेन। लाइकेन किसका उदाहरण है? सहजीवी का। या सहजीवी का सबसे अच्छा उदाहरण बताइए, लाइकेन। और आपको बता दें, आपको बता दें कि lichen, L I C H E N, lichen सहजीवी का उदाहरण है। इसका मतलब लाइकेन बना होगा दो कंपोनेंट से, ए प्लस बी। दिमाग में खटक रहा होगा कि ए प्लस बी में लाइकेन क्या होगा, एक होगा एल्गी यानी शैवाल और प्लस कवक, यानी शैवाल को इंग्लिश में कहते हैं एल्गी और कवक को इंग्लिश में कहते हैं फंजाई। Is equal to क्या होगा बाबू? लाइकेन। ठीक, दूसरी बात, तो बात हुआ था पैरासिट, सेप्रोफिटिक और सिम्बायोसिस। एक बार और डिस्क्राइब कर रहा हूं। जो जीव दूसरे जीवों के ऊपर डिपेंड्स होते हैं पैरासाइट। सेप्रोफाइट जो जीव दूसरे सड़े गले स्थानों पर पाए जाते हैं उसको सेप्रोफाइट, मृतपजीवी, सड़े गले स्थानों पर। और सिम्बायोसिस का मतलब सहजीवी, उसका बेस्ट एग्जाम्पल क्या होता है? लाइकेन। इसमें दो कंपोनेंट्स होते हैं, ए प्लस बी, और दोनों कंपोनेंट एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं। ए बी को लाभ पहुंचाएगा और बी ए को लाभ पहुंचाएगा। यानी लाइकेन में दो कंपोनेंट कौन कौन से होते हैं? शैवाल प्लस कवक इज इक्वल टू क्या बनता है? लाइकेन। यानी शैवाल कवक को सहायता करता है और कवक शैवाल को सहायता करता है। ठीक, तो यहां से ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। न्यूट्रिशन हमने बताया था, न्यूट्रिशन क्या होता है, टाइप ऑफ न्यूट्रिशन क्या होता है, ग्रीन प्लांट क्या होता है, नॉन ग्रीन प्लांट क्या होता है, ऐसा कौन सा एनिमल से जो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन करता है, यूग्लीना है, और एक फंजाई है। तो फंजाई जो है प्लांट है, लेकिन कैसा प्लांट है? नॉन ग्रीन प्लांट्स, ठीक है।